नमस्कार, स्वागत है आपका टीवी का पटाका में दोस्तो, टीवी आक्ट्रस दिपिका ककर और शुएप अबराहिम के गर से आ रही थी अच्छी खबर आ रही थी ये खबर कि दिपिका प्रेगनेंट है, दिपिका मम्मी बनने वाली है और इनी सब बातों के बीच में अब शुएका के फांस के लिए एक बुरी खबर आई है क्या है? चलिए हम आपको बताते हैं वो खबर इस रिपोर्ट में टीवी का पटाका की पर टेलिविजन इंडस्ट्री की हर चटपती मसालेदार खबर को जानने के लिए जरू सब्सक्राइब करें टीवी का पटाका को दोस्तों, दिपिका और शुएब इवराहिम के घर से हाली में हम सभी को ये खबर सुनने को मिल रही थी कि इन दिनों दिपिका और शुएब अपना पहला बेवी यानि कि अपना फर्स्ट बेवी एक्सपेक्ट कर रही है दिपिका प्रेग्नेंट है, लेकिन हाली में शुएब ने अपना एक व्लॉग शेयर करा है और उसमें दिपिका दवाई लेती हुई नजर आ रही है, दिपिका की तबियत ठीक नहीं है शुएब ने अपने व्लॉग में इस बारे में बताया भी, हम आपको बता दें कि आ रहा है सभा का जनम दिन और ऐसे में पूरे परिवार को सभा के इस जनम दिन को लोनाबला में सलिबरेट करना है यहाँ पर दिपिका ब्लॉग में जब दवाई ले रही थी, तो उसके बार शुएब ने बताया कि दिपिका को डॉक्टर के पास ले कर जाना था उसे कल राच से फीवर है, कफ और कोल्ड हो गया था, अब वो ठीक है और डॉक्टर ने कहा कि वो घूमने जा सकती है हाला कि हम आपको बता दें कि दिपिका और शुएब दोनों ही काफी समय से बेबी प्लान कर रहे हैं लेकिन दिपिका की हेल्थ की वज़े से काफी जादा प्रॉब्लम्स आ रहींगी, पर अब फाइनली गुड नियूस सुनने को मिली, तो लग रहा है मानो, जैसे किसी की नजर लग गई हो इस कफल को, आप क्या कहेंगी? वेल हम तो यही चाहते हैं कि दिपिका जल से जल ठीक हो जाएं और हमें गुड नियूस सुना दी, आप भी अपनी राइक कमेंट्स में जरूर लिखें, वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना पूलें